जै जै माता दिमित्रो आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही यूटूब चैनल पे भक्तो आप सबको मैं आज एक ऐसा बहुत ही दिव्य और चमतकारी सब्द और प्रयोग बताऊंगा जिनके प्रयोग करने से आप देखेंगे कि आपकी जिनदगी में पूर्ण तह बदलावाने सुरू हो गई है न शिर्फ बदलावा जाएगी आपकी पूरी जिनदगी बदल जाएगी आपकी मनोकामना पूर्ण होने लगेगी बस शर्ते यह है कि इस वीडियो में जो मैं बता रहा हूँ उसे ध्यान से सुनिए और उन चीजों को उन नियुमों का पालन करते हुए अपने जिन्दगी में इसे अमल में लाईए तो सबसे पहले क्या करना है याद रखिएगा सबसे पहले आपका जो दिन की सुरुवात होती है वह परम पवित्र होनी चाहिए समय अर्थात प्राताहकाल अगर इस समय उठ जाए सुर्य उदय से पहले तो अच्छी बात है नहीं उठ पा रहे हैं तो भी इस प्रयोग को इस विधी को और इस विडियो के जो उपा है जो गुप्त सब्द है उसे जरूर सुनिए प्रती दिन आप देखेंगे कि पूर्ण मनो कामना आपके धीरे धीरे पूरी हो गई कोई भी इच्छा अधोरी नहीं रहेगी सबसे पहले उठ कर आप अपने दोनों हाथों के दर्सन कीजिए और उन दोनों हथेलियों को चुमिए हाथों की रेखाओं को चुमिए आप ऐसा तीन बार करिए उसके बाद उस परम पिता परमात्मा या फिर उस खुदा जिसको भी आप मानते हैं तो उसके प्रति धन्यवाद का भाव दीजिए एक चीज हमेशा ध्यां रखेएगा सबसे पहले जिसे आप मानते हैं वह है आपका कुल देवता हर इंसान का एक कुल देव होता है उसका सबसे इमीजियेट फैमिली होता है वही कुल देव को धन्यवाद दीजिए आप बोलिए कि मैं अपने अंदर के दिव्यता को स्विकार करता हूँ मैं अपने अंदर के अनंद की सक्ती को स्विकार करता हूँ मैं अपने अंदर की अनंद की सक्ती को जागरित करता हूँ उसके बाद आपको प्रार्थना करनी है जैसे मैं बता रहा हूँ बस वैसे ही आपको बोलना है और उसी तरह से आपको चलना है हे मेरे कुल्देव ता आपका बहुत बहुत धन्यवाद हे मेरे कुल्देव जितनी संपनता आपने मुझे दिया है और जितनी संपन्नता आपने मुझे देने हैं उन सब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हे मेरे कुल देव आपने जितनी सांती मुझे दी है और जितनी सांती मैं प्राप्त करने वाला हूँ उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद हे मेरे कुलदेव जितने स्वास्त आपने मुझे और मेरे परिवार को दिया है और जितनी स्वास्त और आरोग्यता मैं प्राप्त करने वाला हूँ उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद हे मेरे कुलदेव जितने ही सौभाग्य मुझे मिले है जितने ही सौभाग्य पूर्ण जिन्दगी आपने मुझे दिया है उन सब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हे मेरे कुल देव मेरे भीतर आपकी संजीवनी प्रवाहित हो और आपकी कृपा सदर्वनी रहे यह प्रती दिन आपको प्रात्ना में बोलनी है सबसे पहले सो उटकर याद रखिएगा सोने के बाद उटकर सबसे पहला आपका काम बस इनी सब्दों को प्रती दिन बोलना है आप देखेंगे कि ऐसा करने से आपके जिन्दगी में चमतकारी बदलाव आने सुरू हो गये हैं अगर आपके कई भी पिछले जन्मों के या फिर बहुत पुराने से पुराने काम भी नहीं बन रहा है तो भी वह बन जाएगा क्योंकि यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़े हैं जिसको आप समझ नहीं पाएंगे लेकिन जो खुल दे होता है आपकी immediate family सबसे पहला परिवार का आहम सदस्य वह आपके लिए क्या कर सकते हैं आप सोच भी नहीं सकते बस अरते आप वहां तक पहुंच नहीं पाते उसको जान नहीं पाते हैं तो रास्ता मैंने बता दिया है मित्रो फिर भी अगर समझ में नहीं आया है तो वार्षाप या मैसेज कर सकते जो आपको नंबर डिस्प्ले में सोहरा है जय जय माता दिमित्रो